सवे भवंतु सुखिन, ना तो देर है ना अंधेर है, भाग तीन, हम किसी को भी मानते हों, हम व्यर्थ की बातों को त्याग कर, ज्यान के अनुसार सतकर्म करें, यही लेक का उद्देश्य है, चाहे हम किसी भी धर्म को मानते हों, यदी हमें आध्यात्मिक लक्षय को शातकार करना है, दिव्य सुख पर्मानंद की अनुभूती करनी है तो, हमें हमारे अंतर में, जन जन मांत्रों से, मन रूपी दर्पन पर जमी हुई, कालिक मेल गंदगी को, ज्यान रूपी साबुन के माध्यम से साफ करना ही होगा, जैसे एक गंदे कांच में अथ्वा, ह परिग्र, श्रॉच, संतोष, तप स्वाध्याय, ईश्वर प्रानिधान, ज्यान के अनुसार सदाचरन, ध्यान के माध्यम से, साफ उजवल करना ही होगा, चंचल मन जो की, ना जाने पल भर में कितनी, लंबी-लंबी यात्रा कराता है, कितने ही विचारों से सराबोर होता ह उसे शांत करना ही होगा, उसकी संसार के चिंतन की यात्रा को, ध्यान के दौरान एकाग्र कर, शांत करने का अभ्यास करना ही होगा, यह भजन हमें सचेत करता है कि, सुख, दुख, संपन्नता, विपन्नता, शक्ती, निर्बलता, जो कुछ भी मिलता है, वह हमारे स्वयम के कर्मों का परिनाम होता है, जैसे कि हम सत्यपत पर चले रहे हैं, लेकिन फिर भी किसी भी कारण से दुरघटना ग्रस्थ हो जाते हैं, अथवा शरीर में कोई रोग लग जाता है, तो उस दुरघटना अथवा रोग के माध्यम से हमें जो दुख प्राप्त होता है, वह पमे कर्मों के कारण, हमें जो दुख प्राप्त होता है, वह दुख हमारे प्रारब्ध संचित क्रियमान पाप कर्मों का रिन उतार देते हैं, हमें जो भी सुख प्राप्त होता है, वह हमारे प्रारब्ध संचित क्रियमान कर्मों के कारण ही प्राप्त होता है, यानी की च दिखकर तो दुखी होते हैं, लेकिन सुख के क्षणों में अधिकतर मनुश्य भूल जाते हैं कि यह सुख भी उनके प्रारब्ध संचित क्रियमांग कर्म के कारण ही प्राप्थ हुआ है। लगातार 4